विवहाशादी में देरी हो रही हो या कोई नया कारे चलू कर रहे हो उसमें देरी हो रही हो या कोई सर्विस के लिए नुकरी के लिए जा रहे हो और वो कारे नहीं हो रहा हो तो एक धतूरा केवल एक धातूरा उस धातूरे को फोड़ कर उसकी अंदर का फल निकाला उस फल को शिवलिमी पर चड़ा कर एक लोगता जल शंकर भगवान को समर्पित कर कर दिन होना चाहिए मंगलवार कोंसा दिन होना चाहिए जम के बोलो जरा मंगलवा समर्पित करो उसके बाद में आप विवाह के लिए अगर समर्पित करें हैं तो विवाह में देरी नहीं होगी व्यवसायो और व्यवपार के लिए या नोक्री के लिए समर्पित करें तो उसमें देरी रही हो जितने आस्था चेनल पर कथा सुन रहे हो जितने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो और साउधानी से सुनना बहुत ध्यांदी जेगा माराजे कथा बड़ी सुन्दर है कि आप चाहते हैं कि कोई रोग हमको ना गेर है और आपको लग रहा है कि कोई रोग ऐसा है ज गोबरी जनते हो कंडा अलो ना कंडा अलो नी गोबरी मतलब गाये ने गोवर करा और वो सूख गया उसको थापा नहीं गया है हाथ से कंडा नहीं बनाया गया गोबरी नहीं बनाई गया केवल गाये ने गोवर करा वो सूख गया और वो सूखा हुआ जो गोवर है उसको ज फेद बस्तर में लिया और बाबा पर समर्पित करी उसी भस्मों को हम उठा कर लिया और यदि आप भस्म नहीं चड़ा सकते हैं तो कभी विश्वनात जाएं तो वहां से भस्म लिया हैं कभी उजयनी जाएं तो वहां से भस्म लिया हैं उस भस्म को हम यदि अपने नाभी से जीवन में अगर आप मात्र एक महीने में एक पार भी तर्कुंड अपने वक्षिस्तल के नजदीक में नाभी से उपर अगर लगा लेते हैं महाराज तो ऐसा कोई बड़ा रोग आपकी जिंदगी में प्रविश करें ही नहीं सकता इस शरीर की अंदर इस शरीर की अंदर भस्म में जो सुख है भस्म का जो आनंद है भस्म का जो रस्तत्व है उस जदी एक छोटा सा प्रेक्टी कले आप करके देखेंगे तो बाबा कोबर बंडारी वेसे ही बंडार वर देगा तोड़ा सा प्रेयास कर आपके सब के घर में गंगा जल है तो एक प्रेयास करके देखिए कोई कारे के लिए आप जा रहे हैं और वो कारे अटक रहा है नहीं हो रहा है बहुत प्रेयास कर लिए आप बहुत दिन से लगे हुए यह काम होना ही चाहिए यह काम बहुत जरूर और होना ही चाहिए, नहीं होड़ा, एक कटोरी में गंगा क Hajal निकाल लीजे, और कटोरी में गंगा का जल निकालकर तुमारे घरमें एक सिकखा पढ़ाओ, एक रुपिया, दो रुपिया, पाँंच रुपिया, कौई साभी एकнут ños असी का पढ़ाओ, जो भी शिकखा पढ़ जो भी कमारे पढ़ाओ, वो सिक्के को हतेली में लेकर कुंद कैश्वर महादेओ का नाम लेकर उस कटोरी में डाल दीजिए और उस जल को नेनों से लगा कर आप काम के लिए निकल जाएए वो काम आपका सफल हो करीद है जूट नहीं सकता गंगा के जल में वो बल होता है और आप जो सिक्का डाल रहे हो वो यह समझ के डाले कि कुंद कैश्वर महादेओ को में गंगा में इस्तनान करने के लिए हमारे पहले हमने हमने भी देखा आपने भी देखा होगा किसी-किसी जब बारिश नहीं होती है या कोई काम अटक जाता है जब तो क्या करते थे पहले क सिक्का नहीं मैं मंदिर को पर अंगे इस पानी भर्दे संकताomed ¿का अपने एक अगया उस्तनी दिखा होगा उसमें शीवजी को रूंग गोप तो किसके यरी दूपाते थे पुंद कैश्वर महादेओ के यह यह निया में कु přकैश्वर महादेओ का एकश्वर महा देओ का में उस बाठकी में और फिर जब आपका काम हो जाए आप जिससे मिलने गए हो जिससे काम की बात करने ने और काम हो गया तो जल ले जाकर सिक्के के साथ सिक्का तो डालो मंदिर में कहीं दान पेटी आदिक में और वो जल अगवान कुंद कैश्वर के नाम से शिव जी को समर् के पDs autonomous हम तो रोज प्रती दिन उठो और उठते सी धन्यवात है धन्यवाग कि기는 ईधने उठते सिंह को प्रिय है और अंका पुष्प हे पुम्हिल कर pilot होता है शंकर को बड़ा पर नंबार कर शंकर को प्रीय है शंकर पुष्मा अंकर को अप जान देना महारज तीसरे नमबर पर शंकर को प्री है महाराज सरसो का पुष्ट सरसो होती है न जो राय अपन बोते हैं सरसो बोते हैं पीले कलर का जो पुष्ट पे लगता है हमारा तो निवेदन रहता है जब तक सर्सो आए तो प्रयास करा करो कि सर्सो के 108 पुष्प शंकर भगवान पर चड़ाना प्रारम कर दो महाराज ये पक्का है कि वर्ष भर कोई बड़ी बिमारी आपको गेर नहीं सकते अगर सर्सो के फूल शिव को चड़ रहे हैं तो और प्रयास करना कि सर्सो का जो पुष्प होता है सर्सो का जो फूल होता है माराज आगर कोई व्यक्ति को किड़नी या लीवर से जुड़ी होई कोई तकलीफ होती है या किसी व्यक्ति का एक्सिडेंट हो गया होता है और उसका कोई अंग रह गया हो कोई शरीर का कोई भाग रह गया और वो काम नहीं कर रहा हो जैसे किसी के पाऊं रह जाते हैं एक्सिडेंट के बाद किसी का हाथ रह जाता है या कोई अंग काम नहीं कर रहा हूँ वहाँ ब्लेट पहुच नहीं दाओ वो जगा एकदम सुन हो गई हो खाली पड़ गई हो तो उसके लिए शिव महापुरान की कथा करती है कि सरसो के पुष्प ग्यारा शंकर जी के राइट भाग में जहां शिव जी के गण दरवाजे के द्वारपाल मनी भद्र जिस जगहा पर निवास करते हैं कोन निवास करते हैं मनी भद्र शंकर जी के दरवाजे के द्वारपाल हैं मनी भद्र जी तो मनी भद्र दरवाजे के द्वारपाल में राइट भाग में मनी भद्र जी विराजते हैं मतलब राइट भाग कोन सा हु तो शंकर जी का भी रैट हो गया तो राइट हो गया तो राइट भाग सीधा यारा सर्शो के पुष्प ड्यार के उस द्वार पर आप रख दीजिए और द्वार पर रख लिक्तर अंदर जाकर एक तो आत बापिस जब आप बहार निकल रहे हैं यह पुष्प आप रखने के बार जाएंगे, फिर बापिस आएंगे, मनी भदर रखने के बाद, और अंदर जाकर 108 सरसो के पुष्प संकर को समर्पित करेंगे महाराच, उस सरसो के पुष्प जो शिव जी को आप समर्पित कर रहे हैं, उसको बापिस लेकर आएंगे, शिरी शिवाय नमस्तु भ्यम बोल कर उस सरसो के पुश्प को महारज सरसो के तेल की बोटल में उसको डाल लीजिए शंकर भगवान को किसाम के समय प्रदोशकाल में उस तेल को वापिस लेकर जाईए उस तेल का प्रयोग आप नाभी में डालिए और जो शरीर काम नहीं कर रहा उस इस्थान पर कम से कम 15 दिन 20 इन तक उसकी मालिश करना प्रयारम करिये बाबा चाहेगा तो चलाने का प्रयास कर देगा और वो अंग वो शरीर काम करने लगेगा मनी भद्र का सूरे नरायन भगवान को जब जल चड़ाया जाता है हाथ सिर से आठ इंच की दूरी पर होना चाहिए जम के बोली है सिर से कितना उंचा होना चाहिए आठ इंच उपर अपना हाथ होना चाहिए मस्तक सिस सूरी को जल चड़ा थे समय और ना चांदी का ना इश्टिल का ना लोहे का ना प्राश्टिक का ना काँच का ना सोने का कोई बरतन ना कांसे का, ना अइलमोनियम का, ना पीतल का, केवल एक पात्र होना चाहिए, वो है तांबे का, काई का पात्र होना चाहिए? तांबे का पात्र, और सूरे नरायन भगवान को जब 8 इंच उपर तुमारा हस्त है, और जब हम सूरे को जल चड़ा रहे हैं, कैसे ज जिसके चेश्ट में केंसर आगया हो, लेफ्ट में राइट में कहीं पर केंसर आगया हो या पूँ गठान आगयी हो, तो महराज आप जल चड़ाते समय, उस जल की धारों को सूरी भगवान को जब चड़ा रहे हो, महराज, आप लगातार जल तो चड़ाना चालू करो, अच्छे अच्छे डॉक्टर फेल हो जाएंगर कह देंगे गठंटी को, आपका लीवर और किडिनी गरबड कर रहा है, हाट, आपके हाट में अगर तकलीफ है, डॉक्टर ने कह दिया कि इसमें नस चोक है, कहीं न कहीं आपको कह दिया, इसमें कुछ न कुछ प्रावलम आ रही है, आप सूरी को अर्ग देना चालू कर दो, सूरी को जल चड़ाना चालू कर दीजिए, आप सूरी को जल चड़ाओ, वो जल की जो तरंग आ रही है, वो जल जो निकल पर जा रहा है, उसकी जो किरण आपके हिरद पर आपकी छाती पर पढ़ रही है, नाडियों में पढ़ रही है, नसों में पढ़ रही है, उसका बल देखो तो सरी एक महिना लगाता चड़ाओ तो, 15 दिन, 20 दिन करकर तो देखो, सुर नरेन भगवान को जल चड़ाते समय, आपके पंजों की एडी मुची नहीं होना चाह भूमी पर, हाथ कितने इंच उपर, आठ इंच उपर होना चाहिए, जल जो गिरे, सूरी की किरन, सूरी का दर्शन, उस जल की रोशनी में करना चाहिए, जिस बच्चे को आख में चसमा लगा हो, मोटे से मोटा चसमा लगा हो, छूट नहीं रहा हो, तो थोड़े दिन उसक तो सूरी का अर्ग चड़वाना चालू कर दो जल में से सूरी का दर्शन कराना चालू कर दो दो महिना धाई महिना बहुत है आपकी रोशनी बढ़ जाएगी चस्मा हट जाएगा एक बात और कहना चाहूंगा अगर आप लोग स्विकार करेंगे तो अगर कहीं आपको लगता हो कि बच्चा पढ़ने में कमजोर है विद्या में कमजोर है रिजल्ट अच्छा नहीं आ रहा पढ़ने में कमजोर है वो पढ़े अपनी जगा पढ़े वो कारे करे अपनी जगा करे मेनख करे अपनी जगा करे बच्चों को कह दो कि कुछ समय के लिए सूरी को अर्द देना चालू कर सूरी की किरन जहाँ पर बहंमण या हिंदू धर्मत अब सूरी की गिरन इस भूकूटी के बीच पढ़ना चाहिए पर न तो पानी कम से कम ना-ना करते ओर लो मोशन में धीरे धीरे गिरना चाहिए कं दीरे तो यहाँ एक रेखा सूरी की पढ़ती है एक कौन सी सब्जी होती है जो पित्र पक्ष में ब्रहांवन को भोजन कराते समय नहीं बनाई जाती है एक तो कुम्ड़ा दूसरा पत्ता गोवी जो बंद गोवी होती है ना वो बंद गोवी जो होती है ना पत्ता-पत्ता वाली उसकी भी सबजी और पित्रों के अगर अगर बोजन करता है तो इसमें नहीं बनाई जाते। एक कुंबड fried you he mlio पेठा बनता हे ना जो यह भी श्रादब पक्ष में नहीं खिलाया जाता। से नहीं गुर्य कुला पेडा वोलते इसको शराद्य पक्षम स्को भोझन में नहीं दिया जाता ब्राम्मन के दो श्री शिवाय नमस्तु ब्यम स्ब बोख एक वार जमकर म् शिरी श्रीक शिवाय नमस्तु प्रेक्टिकल जरूर करना कहीं सीवर वाला महरा जूट तो नहीं बोल रहा सास्तिरों की बाते हमरे जीवन में